आज की वीडियो शूट करते हुए तो लिटरली मुझे रोना ही आ गया। बताती हूँ क्यों। मैं इतने सारे एफर्ट्स लगाती हूँ, कंटेंट्स लेके आती हूँ, वीडियो शूट करती हूँ, अपलोड करती हूँ, एडिट करती हूँ, कितनी सारी मेहनत करती हूँ। क्यों? ताकि मुझे थोड़े से व्यूज़ मिल जाए, लाइक एंड कमेंट्स मिल जाए, थोड़े से सब्सक्राइबर्स मिल जाए। पर नहीं, ऐसा हो ही नहीं रहा है। मैं इतने टाइम से चैनल पे काम कर रही हूँ, वीडियोस रेगुलर अपलोड भी करती हूँ, पर चैनल ग्रो करने का नाम ही नहीं ले रहा है। तो छोड़ो, ठीक है, कोई नहीं, हम चलो makeup look क्रिएट करते हैं। तो आज मैं ये वाला Shraddha kapoor का makeup look रिक्रिएट करने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ग्लो मिस्ट यूज़ किया था एंड उसके बाद में लैक्मे एब्सोल्यूट आर्गन ऑयल जो क्रीम है वो मैंने यूज़ करी थी। प्रोडक्ट मैंने स्क्रीन पे शो करा है, आप देख लेना। एलेगर ल्यूमिनस ग्लो, इसे मैंने पता है कब बाय किया था, जब आपको पता हो तो यूट्यूब पे एक योगा मेकअप ट्रेंड आया था, तो हमें एकदम उसमें ग्लोई मेकअप करना होता था, तब मैंने ये वाला प्रोडक्ट बाय किया था एंड लिटरली इट्स अमेजिंग। ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। अगर आपको ग्लोइंग मेकअप चाहिए ना तो ये वाला प्रोडक्ट डेफिनेटली ऐड कर लो। शाइन तो आप देख ही सकते हो। देन मैंने यहाँ पे L A girl luminous glow foundation मैंने यूज़ किया था। जिसकी भी ड्राई स्किन है ना वो ये फाउंडेशन ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही अमेजिंग है, हाइड्रेटिंग है, बिल्कुल भी ड्राई नहीं करता है फेस को और कवरेज भी आपको डिसेंट मिल जाती है। को बिल्कुल भी नहीं भूलना है, ऑब्वियसली उसे भी कवर करना है। एंड फिर डैम ब्यूटी ब्लेंडर से मैं सब कुछ ब्लेंड कर दूंगी। ब्लेंडिंग हमें अच्छी रखनी होती है तभी हमारा बेस जो है वो फ्लॉलेस बनता है। एंड डैम ब्यूटी ब्लेंडर ही यूज़ किया करो, ये हमारा प्रोडक्ट कम एब्जॉर्ब करता है एंड जो फिनिश आती है वो अच्छी आती है। फिर मैंने यहाँ पे मेबलिन का कंसीलर यूज़ किया था, जो भी हाईलाइटिंग पॉइंट्स है वहाँ पे मैं इसे लगा दूँगी। और आपको पता है जब मैंने ना शुरू शुरू में वीडियो शूट करना स्टार्ट किया था तब मेरे पास में इतने प्रोडक्ट्स नहीं थे जितने मेरे पास में अभी है। अभी भी मैं ऐसा नहीं कहूँगी कि बहुत सारे हैं, बट ठीक है इतने हैं कि मैं वीडियो शूट कर सकती हूँ और अलग-अलग प्रोडक्ट्स आपको शो कर सकती हूँ थोड़े-थोड़े टाइम में। तो बस यहाँ पे मैंने अपने कंसीलर को ब्लेंड कर दिया और फिर इसे मैं सेट कर दूँगी कॉम्पैक्ट से। फुल फेस को मैं सेट नहीं करूँगी वरना हमारा जो बेस, हमने जो ग्लोइंग बेस बनाया था वो बिल्कुल मैट हो जाएगा। ब्लश बिल्कुल थोड़ा सा यूज़ करने वाली हूँ, ना के बराबर। तो बस ये वाला शेड जो है मैंने इसे थोड़ा थोड़ा सा लगा दिया था। एंड फिर यहाँ पे बिल्कुल लाइट सॉफ्ट सा कॉन्टोर कर दूंगी चिक्स पे एंड नोज़ पे। फिर यहाँ पे लिपस्टिक जो है एकदम न्यूड होने वाली है। यहाँ पे मैंने न्यूड शेड यूज़ किया है। अगर आपको प्रोडक्ट डिटेल्स चाहिए तो आप कमेंट कर देना, मैं आपको बता दूंगी। और फिर यहाँ पे मैंने लिक्विड लिपस्टिक यूज़ करी थी और बिल्कुल थोड़ा सा, और फिर इसे मैं अपनी फिंगर से ब्लेंड कर दूंगी ताकि एकदम ब्लेंडेड लुक आ जाए, लिप लाइनर एंड लिपस्टिक दोनों अलग-अलग नहीं लगे। फिर यहाँ पे सबसे मेन पार्ट हाइलाइटर, भर भर के हाइलाइटर लगाया है मैंने, तभी तो हमारा बेस जो है वो ग्लोइंग दिखेगा। Shraddha kapoor का मेकअप है आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा फ्रेश एंड ग्लोइंग था, तो यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से भर भर के मैंने हाइलाइटर लगा दिया था। एंड उसके बाद में अब यहाँ पे मैंने अपने आईब्रोज़ को फील कर दिया, बहुत ज़्यादा नहीं करूँगी, थोड़ा थोड़ा सा कर दूँगी। और फिर कंसीलर लगा दिया था ताकि हमारा जो बेस है वो अच्छे से बन जाए और जो भी डार्क सर्कल्स पिगमेंटेशन होती है वो कवर हो जाए। और अब बहुत ही बड़ी मिस्टेक कर दी मैंने, मैं लेंसेज लगाना भूल गई थी। बिना लेंसेज के ये लुक कैसे कंप्लीट होगा। तो बड़ी हिम्मत करके मैंने लेंस को लगाया, क्योंकि मुझे पता था कि मुझे बहुत सारा पानी आने वाला है। मेरे पावर लेंसेज हैं तो मुझे और भी ज़्यादा पानी आता है। और वो जो फर्स्ट में मैंने आपको क्लिप दिखाई थी ना, जिसमें मैं रो रही थी, तो मैं रो नहीं रही थी, ये लेंस लगाने के बाद के आंसू है जो मेरे निकल रहे थे। पर जो मैंने उसमें बात कही है ना, वो बिल्कुल मेरे मन की बात बोली है मैंने, उसमें कुछ भी फेक नहीं है। बड़ी मुश्किल से मैंने अपनी आइज़ में लेंस को सेट किया और आप मेरी आइज़ की कंडीशन तो देख सकते हो, बहुत ज़्यादा पानी आया था मुझे, बहुत ज़्यादा। लेंस लगाने के बाद में मुझे 10 से 15 मिनट लग जाते हैं उन्हें सेट करने के लिए। फिर मैं सोच रही थी मैं लगाऊँ कि नहीं लगाऊँ, बट फिर मैंने लगा दिया, क्योंकि वरना लुक तो कंप्लीट ही नहीं होता। और जब दूसरी आइज़ में लगाया तो, तो और भी ज़्यादा पानी आया था। तो ठीक है, जैसे तैसे मैंने इसे सेट किया, मेरा मेकअप नहीं ख़राब हुआ था, बट टेक्निक मेरी इतनी अच्छी होती कि मेरा मेकअप नहीं ख़राब होता है। फिर मैंने यहाँ पे बिल्कुल लाइट सा शिमर आई शेडो लगाया था सिल्वर कलर में, एंड उसके बाद में उसके ऊपर थोड़ा सा गोल्डन लगा दिया। बिल्कुल मिनिमल सा आई मेकअप होने वाला है, कुछ भी नहीं करना है, तो एक मिनट में हो जाएगा। और फिर थोड़ा सा ब्राउन शेडो लेके आउटर पे लगा दिया एंड उसे ब्लेंड कर दिया। लोअर लैश लाइन पे भी ब्लैक शेडो लगा दिया, उसे ब्लेंड कर दिया। और अपर पे आप यहाँ पे काजल भी यूज़ कर सकते हो, आई शेडो भी यूज़ कर सकते हो। हमें इसे ब्लेंड कर देना है। और अब यहाँ पे था सबसे मुश्किल वाला पार्ट, बिंदी बनाना। ओ माय गॉड, इतना डिफ़िकल्ट था, देख के मुझे नहीं लगा था कि इतना टाइम लग जाएगा मुझे। इतने सारे रीटेक रीटेक मुझे करने पड़े, बार बार हटाना पड़ा, फिर से बनाना पड़ा, बहुत ही ज़्यादा टाइम लग गया। जितना टाइम मुझे makeup look को क्रिएट करने में नहीं लगा, उससे ज़्यादा टाइम तो मुझे यहाँ पे ये बिंदिया बनाने में लग गया था। माय गॉड, लिटरली ये वाली आर्ट करना बहुत मुश्किल है, बहुत ही मुश्किल है। मैंने हर एक जगह पे हटा के फिर से मुझे बनाना पड़ा था, कम से कम 2 से 3 बार मैंने किया, तब जाके कहीं मेरा ये थोड़ा सा सही बना था। बिल्कुल परफेक्ट तो मैं कह ही नहीं सकती हूँ कि बना था। तो यहाँ पे आइज़ के पास में जो भी मैंने बनाया था उसे भी मैंने हटाया, फिर कंसीलर लगाया, ब्लेंड किया, फिर से सारा कुछ किया और फिर मैंने बिल्कुल ध्यान ध्यान से यहाँ पे मैंने बनाया। तो एक आइज़ पे तो बहुत ही अच्छे से बन गया था, अब दूसरी आइज़ पे भी सेम बनना भी तो ज़रूरी है। तो जैसे तैसे करके मैंने आइज़ पे तो बनाया, बिल्कुल सेम तो नहीं बना था, थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंट था, बट ठीक है कोई नहीं, चल जाएगा, क्योंकि इससे ज़्यादा और मैं नहीं कर सकती थी। और फिर मैंने यहाँ पे अपने फॉरहेड पे भी बिंदिया बना दी। तो ये भी फर्स्ट टाइम में सही कैसे बन सकती थी, बिल्कुल नहीं, टेढ़ी मेढ़ी सी बन गई थी, बिल्कुल मिक्स हो गई थी, बिंदी बिंदी ही नहीं लग रही थी। तो फिर से मैंने उसे हटाया और फिर से मैंने धीरे धीरे बिल्कुल ध्यान ध्यान से मैं बना रही थी। एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है ना, मेरा हाथ बहुत शेक करता है इस तरह से काम करते हुए, तो थोड़ा सा वो इस वजह से टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है। तो मैं बिल्कुल धीरे धीरे से बना रही थी।
एंड फाइनली मैंने ठीक ठाक सी बना ली थी, बहुत ज़्यादा अच्छी तो नहीं बनी थी, टेढ़ी मेढ़ी बन गई थी। फिर ये यहाँ पे लाइनर में कुछ भी नहीं करना था, बस आपको साइड से इस तरह से विंग्स निकालने थे और उसे मर्ज करना था और कुछ नहीं। एंड फाइनली मैंने यहाँ पे नोज़ पिन लगा दी थी, इयरिंग्स पहन लिए थे और बस लुक ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया था। अब मैं यहाँ पे अपना ड्रेस चेंज कर लूँगी। एंड uh, मेरे पास में Shraddha kapoor जैसा तो आउटफिट नहीं था, तो रेड कलर की यहाँ पे जो मेरे पास कुर्ती थी उसे ही मैंने वियर कर लिया। एंड फाइनल लुक कुछ इस तरीके से आया था। और मेरे यहाँ पे जो चिक्स पे तिल है उसे मैं हाईलाइट कर दूँगी क्योंकि उसने तो मेरे लुक को और भी अच्छा कर दिया। तो आप बताओ आपको कैसा लगा मेरा ये Makeup look?